हेलो फ्रेंड्स, हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Saygon Times में स्वागत है। आज हम आपके लिए राजा विक्रमादित्य और उनकी भाभी ध्रुव देवी की कहानी लेकर आए हैं। इसमें हम आपको बताएंगे कैसे राजकुमार चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी भाभी ध्रुव देवी के सतीत्व की रक्षा की, किस प्रकार उन्होंने शक राजा को भगाया। अब हम अपनी कहानी विस्तार से बताते हैं। सम्राट विक्रमादित्य सम्राट समुद्रगुप्त के दूसरे बेटे थे। उनको चंद्रगुप्त द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है। सम्राट समुद्रगुप्त के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय के बड़े भ्राता रामगुप्त सम्राट बने। रामगुप्त का विवाह ध्रुव देवी से हुआ। रामगुप्त भोगविलासी राजा थे। उन्होंने सेना और राज्य के संचालन पर ध्यान नहीं दिया, जिस कारण साम्राज्य की स्थिति कमजोर होने लगी। भारत के दूसरे राजाओं ने इस स्थिति का लाभ उठाना चाहा। इसके लिए शक राजा ने रामगुप्त के राज्य पर आक्रमण कर दिया। दोनों का युद्ध संधि पर जाकर समाप्त हुआ। इस संधि में रामगुप्त ने अपनी पत्नी ध्रुव देवी को शक राजा को देना स्वीकार कर लिया। जब ध्रुव देवी ने यह सुना, वे अपने पति पर बहुत क्रोधित हुई और उनसे घृणा करने लगी। ऐसी परिस्थिति में राजकुमार चंद्रगुप्त द्वितीय ने शक राजा पर आक्रमण की योजना बनाई। राजकुमार चंद्रगुप्त द्वितीय ने राजा रामगुप्त की ओर से संदेश भिजवाया कि वह ध्रुव देवी को उसके शिविर भेज रहा है। इसमें ध्रुव देवी के साथ उनके दास दासियां तथा उनकी सुरक्षा को कुछ सैनिक होंगे। चंद्रगुप्त द्वितीय स्त्री भेष रखकर तथा कुछ बहादुर और विश्वसनीय सैनिकों को लेकर शक राजा के शिविर को चल दिए, जहां शक राजा ने समझा ध्रुव देवी आ गई। ध्रुव देवी के रूप में बैठे चंद्रगुप्त द्वितीय को शक राजा के कक्ष में पहुंचा दिया जाता है, जहां चंद्रगुप्त द्वितीय शक राजा को मार देते हैं। शक राजा के मरते ही उसकी सेना भाग जाती है। इधर चंद्रगुप्त द्वितीय की सेना भी आक्रमण कर शक सेना को खदेड़ देती है। इस तरह चंद्रगुप्त द्वितीय अपनी भाभी ध्रुव देवी के सम्मान की रक्षा करते हैं। इस घटना से प्रजा की दृष्टि में चंद्रगुप्त द्वितीय की इज्जत और बढ़ जाती है। चंद्रगुप्त में प्रजा सम्राट समुद्रगुप्त के समान सम्राट देखने लगती है। चंद्रगुप्त द्वितीय को प्रजा से बहुत सम्मान मिलने लगता है, जिस कारण रामगुप्त चंद्रगुप्त से ईर्ष्या करने लगा और चंद्रगुप्त को अपने मार्ग से हटाने का षड्यंत्र करने लगा।
जब चंद्रगुप्त को यह सब ज्ञात हुआ तो उन्होंने रामगुप्त को मार दिया और रामगुप्त के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय राज सिंहासन पर बैठे। चंद्रगुप्त द्वितीय पहले के शासकों की भांति योग्य व महान शासक साबित सिद्ध हुए। उन्होंने बहुत से क्षेत्रों को जीता और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। बाद में चंद्रगुप्त ने अपनी भाभी ध्रुव देवी से विवाह कर लिया। दोस्तों, कोई वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।